अगर आपको भी OSMF की प्रॉब्लम हो चुकी है, खाना खाने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, आप जब भी खाना खाते हैं आपको बहुत ज़्यादा तीखा महसूस होता है, मुंह की ओपनिंग भी कम होने लगी है, तो ये वीडियो आपके लिए है। आप इसे ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसमें मैंने कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे आपको बताए हैं जिससे कि आपकी जो मुंह की ओपनिंग है वो भी बिल्कुल सही हो सकती है और आपके पूरे शरीर पे उसका बहुत ही अच्छा सा गुड सा इफ़ेक्ट देखने को आपको मिलेगा। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर डॉक्टर ज्योति पांडे। क्या घरेलू नुस्खों से OSMF ठीक हो सकता है? सुन के थोड़ा अटपटा सा लग रहा होगा, पर इस वीडियो में मैं यही बताई हूँ कि हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो है घरेलू नुस्खा वो है सेल्फ मोटिवेशन। ये आपको कोई मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा, ये सिर्फ आपके अंदर है। सेल्फ मोटिवेशन ये इतनी अच्छी चीज़ है कि आप इसको अपने अंदर ला करके, अपने आप को मोटिवेट करके आप अपने हैबिट से बिल्कुल बाहर निकल सकते हैं। आप जो इतने ज़्यादा सुपारी खाए हैं, सुपारी बहुत सारे फॉर्म में खाए हैं, मतलब आप पान में मिला करके सुपारी को खाए हैं या फिर कोई भी ऐसा गुटखा है जिसकी प्रोसेसिंग में सुपारी यूज़ की जाती है पर आपको पता नहीं है किस तरीके से गुटखा हमारे फैक्ट्रीज़ में बनाए जाते हैं, इसका पता नहीं होता है। हालांकि उसके पैकेट्स पे लिखा होता है कि ये बहुत डेंजरस है, पर फिर भी उसे हम लोग खा ही लेते हैं। तो ये जो गलती आप कर चुके हैं, इस गलती से आप कैसे बाहर निकलेंगे, ये मोटिवेशन सिर्फ और सिर्फ आपके अंदर ही आ सकता है। वो आप अपने एक अच्छे स्ट्रेंथ के साथ, अच्छे से मेंटल हेल्थ के साथ आप इस चीज़ों से बाहर निकल सकते हैं। और किस तरीके से आप अपनी मेंटल हेल्थ को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, उसके लिए आप अर्ली मॉर्निंग में अच्छा योगा कर सकते हैं, मेडिटेशन के साथ साथ अच्छे साउंड वाली म्यूजिक सुन सकते हैं। और यूट्यूब में हम लोग मोटिवेशनल स्पीकर्स के मोटिवेशन स्पीच को सुनते हैं, थोड़ी देर के लिए मोटिवेट होते हैं, फिर वैसे ही कंडीशन हो जाती है। लेकिन जब अंदर से अगर आपके अंदर मोटिवेशन स्टार्ट हो जाता है, आप अपने आप को खुद संभालने लगते हो, तो फिर बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम जो है वो खुद ही ख़त्म होने लगती है। तो जब आप मोटिवेट हो जाते हो तो आपके अंदर ये थिंकिंग आने लगती है कि मैं अच्छा कर रहा हूँ, मैंने हैबिट छोड़ दिया है, मैं अच्छा अपना हेल्थ को बनाने के लिए आगे बढ़ रहा हूँ, मतलब मैं अच्छा हो जाऊँगा। ये चीज़ आपके अंदर आ जाता है। तो इसीलिए सेल्फ मोटिवेशन जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये तो ना आपको कहीं पैसे से मिलने वाला है, ना तो आप किसी से उधार में ले सकते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आप ही इसको अपने अंदर उत्पन्न कर सकते हैं। सेकेंड जो बेस्ट घरेलू उपाय होता है वो है डाइट। हम लोग जो भी खाना खाते हैं जो भी चीज़ हम लोग अपने दिनचर्या में यूज़ करते हैं खाने पीने के लिए, वो आपको अच्छा रखना है। अच्छा रखने का मतलब ये नहीं है कि आज से आपकी सारी चीज़ें बंद हो जा रही हैं, आपको कुछ भी खाने को नहीं मिलेगा, बस आपको पेशेंट की तरह खाना खाना है। मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि डाइट में अच्छे चीज़ों का मतलब है कि आप दिन में कम से कम फ्रूट्स का, वेजिटेबल्स का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। आप अच्छे फ्रूट्स लेते हो तो आपको नेचुरल वे में अच्छा एंटीऑक्सीडेंट्स मिल जाता है, आपको अच्छे प्रोटीन रिसोर्सेज मिल जाते हैं, लाइकोपिन मिल जाता है, बहुत सारे विटामिन्स प्रोटीन्स जो है वो हमारे खाने में ही मिलता है। इवन मार्केट में जो कैप्सूल्स और विटामिन्स की जो गोलियाँ आती हैं वो भी इन्हीं सब चीज़ों से बनी हुई होती हैं। तो अगर आप उसको खुद से खा लोगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। OSMF में क्या-क्या डाइट लेना चाहिए उसके लिए मैंने अलग से वीडियो अपने चैनल में डाला है, अगर आप उसे देखना चाहते हैं आप उसको देख भी सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं बता देना चाहती हूँ कि आप अनहेल्दी चीज़ों को भी खा सकते हैं, लेकिन आपको इन चीज़ों को कभी-कभार यूज़ करना है। चूँकि मैंने पहले ही चीज़ बताया है कि आपको एक्सरसाइज और योगा पे ध्यान देना है, तो जब आप वीक में एक दिन अगर अनहेल्दी चीज़ों को खाते हो तो आपका बॉडी जो है उसे बैलेंस कर लेता है। आपको फाइबर्स का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा करना, मतलब मोटे अनाजों का उपयोग ज़्यादा करना है जिसमें कि फाइबर ज़्यादा होते हैं, जिससे कि प्रॉपर डाइजेशन आपका सही रहेगा। तो अगर आपका हेल्थ अच्छा रहेगा, डाइजेशन अच्छा रहेगा, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो टिश्यूज़ हैं वो अच्छे से जनरेट होंगी, रिपेयर होंगी, तो फास्ट आपका हीलिंग प्रोसीजर जो है वो फास्ट हो जाता है। आपको डेली से डेली सलाद के रूप में बहुत सारे टमाटर यूज़ करने हैं। आप शिमला मिर्च का यूज़ ज़्यादा कीजिएगा। आप अगर ग्रेप्स सीड्स के साथ अगर ग्रेप्स लें, अंगूर लें तो बहुत अच्छी बात है। और इसके साथ अगर आपको लगता है कि आप पूरे अच्छे तरीके से विटामिन्स और प्रोटीन नहीं ले सकते तो आप सिंपली कोई कोई भी मल्टीविटामिन्स जो है आप एक यूज़ भी कर सकते हैं अपने खाने के साथ साथ। तो ये तो सेकेंड जो था घरेलू उपाय वो है डाइट। इसके लिए भी आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस अच्छी चीज़ों को घर में लाना है, अच्छे अच्छे से खाना है, माइंड को हेल्दी रखना है। थर्ड जो है घरेलू उपाय वो है एक्सरसाइज। ये जो एक्सरसाइज है वो Mouth ओपनिंग की एक्सरसाइज है। Mouth ओपनिंग के लिए आपको बहुत ज़्यादा कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट का यूज़ नहीं करना है या ऐसी बहुत सारी चीज़ें मैं हार्ड नहीं बताने वाली हूँ जिसको कि आप करेंगे उसमें बहुत ज़्यादा पैसे आपके खर्च होंगे, इस टाइप से कुछ नहीं है। आप अपने हाथ को ही अपना मशीन बना सकते हैं और एक्सरसाइज कर सकते हैं। एक्सरसाइज के बहुत सारे वीडियो जो है यूट्यूब पे देखे होंगे। अगर आप मेरे वीडियोस को देखना चाहते हैं तो ऊपर आ रहे आई बटन पे क्लिक करके Mouth ओपनिंग के बहुत सारे एक्सरसाइज है उसको आप देख सकते हैं, साथ-साथ कर भी सकते हैं। आप इसमें बैलून को फुला सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते हैं तो आप बैठे-बैठे मुंह को फुला सकते हैं इस तरीके से।
कुछ देर तक आप ऐसे मुंह को फुलाइए, पाँच से दस सेकेंड तक होल्ड करिए और उसके बाद फिर ऑटोमेटिकली अपने कंडीशन में आ जाइए। आप बैठे बैठे इन सब चीज़ों के लिए ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा स्पेशल कोई टाइम निकालना है और टाइम निकाल के आपको ये सारी चीज़ें करनी है। आप अपने डेली दिनचर्या में जब आप फ्री रहते हैं तो इन सब चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं और आप देखेंगे कि आपको बहुत ही बेहतर सा रिजल्ट आपको अपने ट्रीटमेंट में देखने को मिलता है या आपको इस बीमारी की रिकवरी में देखने को मिलता है। मैं समझ सकती हूँ कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो कि डॉक्टर के नाम सुनते ही नाइन्टी परसेंट तो बीमार वो ऐसे ही हो जाते हैं, भले से बीमारी छोटी क्यों ना हो। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो छोटे से चीज़ों को देख करके वो इतना ज़्यादा उसको ब्लंडर बना देते हैं, लगता है जैसे प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बड़ी है। तो बहुत ज़्यादा मुंह को चेक नहीं करते रहना। अगर बहुत ज़्यादा आप देखते रहेंगे छोटे-छोटे चीज़ों पे, आप बहुत ज़्यादा पैनिक करेंगे तो आपको अगर कुछ नहीं भी हुआ होगा तो आपका स्ट्रेस का लेवल इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि आपके बॉडी में कुछ ना कुछ गलत सा इफेक्ट आपको देखने को मिलने ही लगता है। तो ज़रूरी है कि अगर आपके घरेलू उपाय से अगर आपकी रिकवरी अच्छी हो रही है तो आप बेशक घर पे बैठ करके इन घरेलू उपायों को अपनाइए, क्योंकि इसमें कोई भी पैसे कोई भी चार्ज नहीं लगते हैं। घर पे आप अच्छी चीज़ों को फॉलो कीजिए, लेकिन अगर कंडीशंस ख़राब होने लगती है, मतलब अगर आप सीवियर कंडीशन में अगर आ जाते हैं, जैसे आपकी ओपनिंग बहुत कम अगर होने लगी है जिससे कि आपको खाना खाने में तकलीफ़ होने लगी है, तो फिर तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ों के लिए घरेलू उपाय जो है वो काम नहीं करता है। तो इस तरीके से मैंने बताने का कोशिश किया है कि बिल्कुल घरेलू उपाय से आप अपने OSMF की रिकवरी कर सकते हैं। और ये सिर्फ उस कंडीशन में होता है जब आपकी जो OSMF है उसकी स्टार्टिंग हुई रहती है या शुरुआत हुई रहती है। इससे आपकी बर्निंग सेंसेशन जो है उसमें भी कमी आने लगती है। रिकवरी जो है बहुत स्लो होता है, लेकिन ज़रूर होता है। शुरुआत के तीन महीने तो आपको ऐसे लगेंगे, आदत को छोड़े हैं तो आपको बहुत मन में बहुत गलत गलत निगेटिव सी चीज़ें भी आती हैं कि अरे मैंने आदत को छोड़ दिया है, फिर भी मेरी Mouth की ओपनिंग वैसी ही है, मुझे बर्निंग सेंसेशन फील हो ही रहा है। OSMF की रिकवरी जो है वो बहुत स्लो होती है। अभी आपको छोड़े हुए हैबिट को मात्र तीन महीने हुए हैं। तीन महीने में तो बॉडी जो है वो अपने आप को पहले नॉर्मल कंडीशन में लाएगी। अभी तो रिकवरी का पीरियड स्टार्ट भी नहीं होता है। शुरुआत के छः महीने रिकवरी के पीरियड को स्टार्ट होने में लगते हैं, तो आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए लाते रहेंगे। अगर कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट दीजिएगा। अपना ख्याल रखिए, अपने आसपास के लोग का ध्यान रखिए। मिलते रहेंगे फिर आपसे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।